अगर आपके पास एक से ज़्यादा email आईडी है, अगर आप email आईडी को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो आप किस तरह email आईडी को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए कि किस तरह email आईडी डिलीट करते हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो अभी इस वीडियो को अभी स्टार्ट करते हैं। तो email id delete करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए ऊपर आप देख रहे हैं सेटिंग्स इस तरह लिखा आ रहा है। तो अभी आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है, फ़ोन का जो सेटिंग है सेटिंग्स पर क्लिक करना है। तो अभी मैं क्लिक कर दिया, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद आपको इस तरह नीचे चला जाना है। तो नीचे चला जाने के बाद आपका सामने इस तरह शो होगा। अभी आप देख रहे हैं गूगल, तो इस तरह आपको शो होगा। तो अभी आपको गूगल पर क्लिक कर देना है। तो गूगल पर क्लिक करने के बाद अभी ऊपर देखिए इस तरह लिखा आ रहा है मैनेज योर गूगल अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो अभी मैं क्लिक कर देता हूँ। अभी ऊपर आप देख रहे हैं मेरा email आईडी आ रहा है। तो मैं इस वाली email आईडी को डिलीट नहीं करने वाला हूँ, तो दूसरा email आईडी डिलीट करने वाला हूँ। तो इस एरो पर क्लिक करके आप email आईडी देख सकते हैं, आप कौन सा email आईडी डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं अभी क्लिक किया। तो क्लिक करने के बाद देखिए मेरा email आईडी आ रहा है। तो यहाँ से आप कौन सा email आईडी डिलीट करना चाहते हैं, वही email आईडी आपको अभी सेलेक्ट करना है। तो अभी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट होने के बाद अभी आप देख रहा है इस तरह लिखा आ रहा है home, personal info, data and privacy, ठीक है। इस तरह अभी आप देख रहा है लिखा आ रहा है। तो अभी आपको डाटा एंड प्राइवेसी पर आपको क्लिक करना है। तो अभी मैं क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करने के बाद आपको नीचे चला जाना है। तो आपको इस तरह नीचे चला जाना है। तो नीचे चला जाने के बाद तो आपका सामने इस तरह लिखा शो होगा। अभी आप देख रहा है डिलीट योर गूगल अकाउंट, ठीक है। तो इस तरह आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो अभी मैं क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए क्लिक करने के बाद अभी इस तरह अभी आ रहा है। अभी इस तरह लिखा आ रहा है इंटर योर पासवर्ड। अभी email आईडी का जो पासवर्ड है यहाँ पर आपको दे देना है। तो मेरा email आईडी का जो पासवर्ड है तो अभी मैं यहाँ पर दे देता हूँ। अभी email आईडी का जो पासवर्ड था अभी मैंने दे दिया। देने के बाद अभी आप देख रहे हैं नेक्स्ट। तो अभी आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा इस तरह नीचे चला जाना है। यहाँ पर आपको दो टिक मार्क लगा देना है। इस तरह आपको दो टिक मार्क इस तरह लगा देना है। तो अभी आप देख रहे हैं इस तरह लिखा आ रहा है डिलीट अकाउंट। तो यहाँ पर अभी आपको क्लिक करना है। तो अभी मैं क्लिक कर देता हूँ डिलीट अकाउंट पर। तो देखिए अभी मेरा जो email आईडी है अभी डिलीट अभी हो चुका है। तो इस तरह आप बहुत इजीली आपका जो email आईडी है इजीली इस तरह डिलीट कर सकते हैं।